बहुत बड़ी खबर मिल रही है, आपको तुरंत बताते हैं। विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया ने मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात कर ली है। ये मुलाकात इसलिए है क्योंकि कुछ ही देर में वो कांग्रेस में ज्वाइन करने जा रहे हैं। विनेश फोगाट, आपने नाम सुना होगा, हरियाणा के पहलवान है, देश के लिए ओलंपिक कभी खेला, डिस्क्वालीफाई हुई, उसके बाद चर्चा में आई। बजरंग पुनिया को भी आप जानते हैं, ये भी देश के नाम कई मेडल जीत चुके हैं, लेकिन अब अपने सियासी सफर का आगाज करते हुए यहां पर आप तस्वीर देख, देख रहे हैं मल्लिकार्जुन खड़गे राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस के, उनके साथ मुलाकात। कुछ दिन पहले राहुल गांधी के साथ भी विनेश फोगाट की मुलाकात की तस्वीर सामने आई थी, तभी यह तय हो गया था कि विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया कांग्रेस ज्वाइन करेंगे। और अब कांग्रेस ज्वाइन करने से ठीक पहले मल्लिकार्जुन खड़गे से उनकी मुलाकात की तस्वीर, मुलाकात की है नई दिल्ली में कांग्रेस दफ्तर में मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया ने, साथ में केसी वेणुगोपाल राव भी मौजूद रहे हैं। लेकिन अब हरियाणा में विधानसभा चुनाव के बीच ये मुलाकात, मुलाकात के बाद पार्टी में ज्वाइन करना, ये अपने आप में बड़ी खबर हो जाती है कि खेल की दुनिया में, कुश्ती की दुनिया में अपना लोहा मनवाने वाली विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया अब सियासी दुनिया में, सियास, सियासत में, सियासी पिच पर कितना दांव खेलते हुए नजर आएंगी और सियासी दंगल में क्या दांव पेच यहां पर देखने को मिलेंगे। लेकिन बड़ी खबर यह, हरियाणा विधानसभा चुनाव के बीच जहां पर तारीखों का ऐलान हो चुका है, 5 अक्टूबर को मतदान होना है, विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया ने मुलाकात की है मल्लिकार्जुन खड़गे से और कुछ ही देर में कांग्रेस ज्वाइन करने जा रहे हैं। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कांग्रेस दफ्तर की है और दूसरी तस्वीर है मल्लिकार्जुन खड़गे की। और सबसे बड़ी बात है कि अब कुछ ही देर में विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया कांग्रेस ज्वाइन करेंगे। और खबर यह है कि विनेश फोगाट ने रेलवे से भी इस्तीफा दे दिया है। इस वक्त हमारे साथ Vistaar News के editor in chief Brajesh Rajput ji भी बने हुए हैं। ब्रजेश जी, ये बहुत बड़ी खबर है बजरंग पूनिया विनेश फोगाट के कांग्रेस में जाने को लेकर। और सबसे बड़ी बात यह है कि दीपेंद्र हुड्डा जब वो दफ्तर पहुंचे तो उनको रिसीव करने पहुंचे, मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात हो गई है। ये किस आ, किस मायने में देखा जाए इसको?
देखिए, हरियाणा की राजनीति से बहुत बड़ी खबर है। हरियाणा में चुनाव अनाउंस हो गए हैं और उस चुनाव के पहले विनेश फोगाट, जो थोड़ी देर दिनों पहले तक इस देश की सबसे बड़ी ऐसी फिगर थी जिनसे लोगों को सहानुभूति थी, वो चूँकि ओलंपिक में गई थी और गोल्ड मेडल की फाइट उनको लड़नी थी और डिस्क्वालीफाई हुई थी, उनको लेके बहुत बड़ी सहानुभूति थी जनता की। और फिर उसके पहले उनका जो बैकग्राउंड है, उन्होंने और बजरंग पुनिया ने बहुत लंबी लड़ाई लड़ी है पहलवानों के यौन शोषण के खिलाफ। तो उसको मगर अब हरियाणा चुनाव के पहले जिस तरीके से उन्होंने कांग्रेस में पहुंच गई हैं, कांग्रेस ज्वाइन कर रही हैं और ये भी संभव है कि कांग्रेस की टिकट से दोनों ये बड़े पहलवान चुनाव लड़ेंगे, तो निश्चित ही ये बड़ा राजनीतिक दांव है कांग्रेस का बीजेपी को पटकनी देने के लिए।
हम्म बिल्कुल, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि संकेत तो मिलना शुरू हो गए थे। दीपेंद्र हुड्डा जब वो ओलंपिक खेलकर वापस आई थी, विनेश फोगाट उनको रिसीव करने के लिए पहुंचे हुए थे। राहुल गांधी से दो दिन पहले मुलाकात हुई थी, कयास लगाए जा रहे थे। लेकिन अब सवाल यह है कि लोग सवाल ये पूछेंगे कि जो प्रदर्शन, जो आंदोलन इन लोगों ने शुरू किया, उसमें साक्षी मलिक भी थी, उनका भी आज बयान सामने आया, वो कह रही हैं कि मुझे भी ऑफर था लेकिन मैं आंदोलन को आगे बढ़ाऊंगी। इस पर क्या असर पड़ेगा इसका?
देखिए, ये कोई नई बात नहीं है कि कोई खिलाड़ी राजनीति में है। इसके पिछले चुनाव पिछले चुनाव में भी जो
ब्रजेश जी, मैं आपको रोक रहा हूं, माफ कीजिएगा। संबित पात्रा बीजेपी के सांसद क्या कुछ कह रहे हैं, जरा सुन लेते हैं।
है, मगर हाँ, जनता भी और मीडिया के साथी भी और कई बार बुद्धिजीवी भी ये सवाल तो पूछेंगे भी। ये डेमोक्रेटिक कंट्री है तो उनका भी अधिकार है कि सवाल पूछेंगे, मगर मैं इस सवाल के उत्तर से बचूंगा।
जनार्दन है।
बाकी जनता जनार्दन है।
अखिलेश यादव ने हरियाणा चुनाव को लेकर कहा है कि इंडिया गठबंधन के जितने भी नेता हैं वो त्याग करें, क्योंकि बीजेपी को हराना है और ये त्याग मैं कर रहा हूँ, हरियाणा में बीजेपी को हराना है।
ये सौ सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली, मतलब ये कौन क्या त्याग कर रहा है? ये सब अपने अपने परिवार को जीवित रखने के लिए, परिवार के नाम को जीवित रखने के लिए ये क्या त्याग कर रहे हैं? आपको क्या लगता है अखिलेश जी, सोनिया जी, लालू जी, ये सारे लोग हिंदुस्तान और हरियाणा के भलाई के लिए त्याग की बात कर रहे हैं? ये सारे लोग अपने अपने बबुआ कैसे कैसे सेट हो जाएं, इनके बच्चे कैसे कैसे ठीक जगह सेट हो जाएं, उसके लिए ये सब त्याग त्याग कर रहे हैं। ये त्याग हमारे और आपके लिए है, इनके लिए त्याग तो कोई शब्द ही नहीं है, इनके लिए तो।
पर सवाल उठाते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन ब्रजेश जी सवाल यही है जिसका जिक्र हम कर रहे थे आंदोलन को लेकर।
बिल्कुल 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 वही बात आप भी सवाल पूछे थे, वही सवाल उनसे पूछा गया संबित पात्रा से, तो उन्होंने कहा लोग सवाल पूछेंगे, इसका जवाब वही लोग देंगे।
जी जी
मगर इस सवाल में कोई नयापन नहीं है क्योंकि राजनीति में जाना कोई बुराई नहीं है। इसके पहले भी पिछले चुनाव, लोकसभा चुनाव में विजेंद्र कुमार जो मशहूर मुक्केबाज हैं, वो कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े थे।
जी।
जो बीजेपी से सांसद थे क्रिकेटर, वो चुनाव लड़े थे। तो खिलाड़ी लोग Politics में जाते हैं, कोई नई बात नहीं है। अब ये अपना फैसला है कि Politics में जाके कहाँ आगे बढ़ना है।
हम्म
तो आप देख सकते हैं कि दोनों पार्टी दफ्तर में आ गए हैं और अब यहाँ जाके कांग्रेस की सदस्यता लेंगे। मगर ये निश्चित ही पूरी कोशिश कर रही है कांग्रेस की किसी तरह से 10 साल से जो वहाँ सत्ता में है हरियाणा में बीजेपी, उसको पटकनी दी जाए।
जी।
इसके लिए इन दो बड़े खिलाड़ियों को उनको सहारा मिला है। तो आपने सही कहा कि जिस तरीके से जब वो लौटे थे और जिस तरीके से दीपेंद्र हुड्डा ने उनकी अगवानी की थी विनेश फोगाट की, तो उससे लग गया था कि कहीं ना कहीं कांग्रेसी इनके पीछे हैं और वो कांग्रेस पार्टी में जाएंगे। तो निश्चित ही
लेकिन ब्रजेश जी, मैं सवाल आंदोलन वाला इसलिए कर रहा हूं क्योंकि लोगों ने देखा है, मैंने खुद उस आंदोलन को कवर किया है जंतर मंतर से जिस दिन से शुरुआत हुई थी, बजरंग पुनिया से हमने भी बातचीत की थी। उस वक्त जो आंदोलन था उसके बाद आंदोलन में शामिल लोग, आप ये बात सही है कि राजनीति में जाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन चुनाव के पहले राजनीति में कांग्रेस में शामिल होकर उसके बाद किसान आंदोलन में पहुंचकर, तो ये तो नैरेटिव पहले से सेट हो रहा था कि मंशा वही है।
बिल्कुल नैरेटिव भले ही सेट हुआ हो, मगर आप देखिए जब अभी उनसे सवाल पूछा जाएगा तो वो इसी बात का जवाब देंगे कि हमने जो संघर्ष किया और हम थक गए, एक सरकार के खिलाफ थक गए और थक हार कर फिर हमको लगा कि यदि कुछ करना है तो Politics में ही जाना पड़ेगा, तो इसलिए वो Politics में आ रहे हैं। तो अब दोनों के सामने एक नया करियर भी है, जैसे बज, बजरंग पूनिया का तो करियर खैर खत्म हो गया, विनेश फोगाट ने भी ओलंपिक के समय ही संन्यास ले लिया था, तो उनके सामने एक एक, एक अपने आप को बदलने का तरीका भी कि Politics में जाएँ, वहाँ अपनी लड़ाई लड़ें और एक नई शुरुआत करें, एक नई पारी की शुरुआत करें।
जी।
और चूँकि हरियाणा में ही चुनाव है, दोनों हरियाणा के बहुत पॉपुलर खिलाड़ी हैं, बहुत जाने माने खिलाड़ी हैं, तो मुझे लगता है हरियाणा की जनता अब तय करेगी कि इनके लिए क्या सोच रही है वो, इनको कितना आगे बढ़ाएगी, इनके जन समर्थन मिलेगा नहीं मिलेगा।
हम्म।
मगर आपने सही कहा, लोग सवाल पूछेंगे, बीजेपी भी यही सवाल पूछेगी, क्या आपने कांग्रेस के कहने पे वो आंदोलन किया था?
जी।
क्योंकि आंदोलन किया जा रहा था बीजेपी के सांसद के खिलाफ, जो उस समय कुश्ती संघ का अध्यक्ष था।
हम्म। लेकिन अब दो बहनें राजनीति में, बबीता फोगाट बीजेपी में और चचेरी बहन विनेश अब कांग्रेस में जाने जा रही हैं।
हालांकि बबीता फोगाट को टिकट नहीं मिला है, पिछला चुनाव वो सीट से हार गई थी, तो समझा यही जा रहा था बबीता फो, विनेश फोगाट और बबीता फोगाट चचेरी बहन है, तो ऐसा समझा रहा था दोनों को आमने सामने ना लड़ाया जाए।
हम्म।
मगर पुरानी जो बबीता फोगाट है उसका टिकट कट चुका है, एक चुनाव वो हार चुकी है। अब देखते हैं कि पार्टी विनेश को फोगा, विनेश फोगाट को टिकट कहाँ से देती है और बजरंग पूनिया को कहाँ से टिकट देती है।
बिल्कुल, खबर यह है कि जुलाना सीट से विनेश का टिकट लगभग तय चल रहा है। हालांकि अभी ये सूत्रों के मुताबिक खबर है। खबर ये भी बीच में आई कि बजरंग पूनिया प्रचार करेंगे, शायद चुनाव नहीं लड़े, लेकिन ये साफ हो जाएगा कुछ दिन में। लेकिन आज तो मुलाकात हो चुकी है, कुछ देर में पार्टी ज्वाइन करेंगे। लेकिन आपने जिसका जिक्र किया कि बबीता फोगाट चुनाव हारी थी, योगेश्वर दत्त भी चुनाव हारे थे, तो चुनाव लड़कर करियर तो बना नहीं है खिलाड़ियों का, इतिहास तो ये बता रहा है, कुछ का, सबका नहीं लेकिन कुछ का।
देखिए चुन हाँ देखिए चुनाव में तो यही है, फिफ्टी परसेंट चांस जीतने के होते हैं, फिफ्टी परसेंट चांस हारने के भी होते हैं। तो चुनाव तो एक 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 जुआ है, और यदि ये दोनों खिलाड़ी जो दोनों मेहनती खिलाड़ी हैं और यदि ये दोनों ने तय कर लिया कि Politics में आएंगे, चुनावी राजनीति में उतरेंगे, तो देखिए हो सकता है चुनावी राजनीति में उतरें, चुनाव लड़ें, क्योंकि सामने एक बहुत बड़ा चुनाव है हरियाणा का। और मैं आपको और बताऊँ कि कांग्रेस की तैयारी इस पूरे चुनाव को लेकर इतनी है कि वो इन सारे लोगों को इकट्ठी कर ही रही है, साथ में जो आम आदमी पार्टी है या जो दूसरी पार्टियाँ, सबका गठबंधन बना के बीजेपी के खिलाफ उतरने की कोशिश कांग्रेस ने की है।
लेकिन यहां पर ब्रजेश एक चुनौती और होगी हरियाणा में। हरियाणा में तीन गुट बड़े माने जाते हैं, एक हुड्डा गुट, एक कुमारी शैलजा गुट, एक रणदीप सुरजेवाला गुट। इन गुटों को कैसे मैनेज करेंगे विनेश फोगाट? क्योंकि दीपेन हुड्डा ने स्वागत किया तो क्या उनको हुड्डा गुट का माना जा सकता है?
बिल्कुल हुड्डा गुट की तो वो कहलाएंगी, मगर देखिए पूरी जो कमान है इस समय राजनीति की कांग्रेस में राहुल गांधी ने संभाल रखी है। इसे सबसे पहले आपने देखी फोटो राहुल गांधी के साथ आई, उसके बाद अब खड़गे के साथ आई और अब पार्टी दफ्तर में आके सबके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे मुझे लगता है।
हम्म हम्म
तो देखिए, मैंने एकदम बिसात बिछ गई है हरियाणा चुनाव की, तारीखों का ऐलान हो गया है। जो सरप्राइज एलिमेंट जो बीजेपी हर चुनाव में देती है ना, तो इस बार सरप्राइज एलिमेंट कांग्रेस ने अपनी तरफ से दिया है। इन दो बड़े खिलाड़ियों को पार्टी में शामिल करके चुनाव में उतारने की पूरी तैयारी है और ये अब देखना है कि बीजेपी इसका मुकाबला कैसे करती है और अपनी तरफ से क्या।
जी बिल्कुल, ये देखना होगा। और ब्रजेश जी सीधे दिल्ली चलते हैं क्योंकि इस वक्त हमारे साथ अमृत तिवारी जुड़ गए सीधे एआईसीसी के दफ्तर से। अमृत, बताइए क्या हलचल है? विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया की मुलाकात तो हो गई खड़गे से।
विवेक देखिए, आज दिन भर जो है दिल्ली का एआईसीसी कार्यालय जो है काफ़ी जो है गहमा गहमी से भरा रहा। आज ही सुबह यहाँ पे आम आदमी पार्टी के एक नेता थे, उनका यहाँ पे उनकी ज्वाइनिंग कराई गई और अब विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया की ज्वाइनिंग कराई जाएगी। तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है और उसके ठीक पहले यहाँ पे कार्यालय मुख्यालय में, कांग्रेस मुख्यालय में बहुत सारी संख्या में लोगों पहुँचना का के नेताओं का पहुंचना जारी है। बहुत सारे टिकट के चाहवान पहुंच रहे हैं, अपना दमखम दिखाने के लिए पहुंच रहे हैं। बहुत सारे लोग नाराज भी इस बात से लेकर के हैं, जो एक चर्चा चल रही कि, कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की जो है गठबंधन हो सकता है इस स्टेट में।
जी
सीटों के बंटवारे को लेकर के बात हो रही है। जो हमारी बातचीत हुई अंदरूनी तौर पर कांग्रेस के भीतर से, उनकी तरफ से ये कहना है कि देखिए पार्टी की कोशिश है कि वो दहाई में सीट शेयरिंग में ना जाए, इकाई में ही रहे, तो इस तरह की बातें हो रही हैं।
लेकिन अमृत, अमृत वो गठबंधन पर हम जिक्र करें, लेकिन उससे पहले चर्चा करना जरूरी है विनेश फोगाट पर, बजरंग पुनिया पर।
और
अगर ये हरियाणा में चुनाव लड़ने जा रहे हैं तो इसका कितना बड़ा असर आप हरियाणा विधानसभा चुनाव में देख सकते हैं?
देखिए विवेक, ये बेहद ही बड़ा असर डालने वाला है, क्योंकि हरियाणा पिछले दिनों दो मूवमेंट से काफी हद तक प्रभावित रहा था। एक किसान आंदोलन था और दूसरा जो रेसलर का प्रदर्शन रहा था बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ, उसको लेकर के काफी एक बड़ा सेंटिमेंट हरियाणा में देखा गया, क्योंकि विनेश फोगाट हरियाणा की बेटी हैं, बतौर तो देश की बेटी है, लेकिन हरियाणा के सेंटिमेंट उनसे काफी ज्यादा जुड़ा रहा, क्योंकि वहीं पर वो पली बड़ी है, वहीं पर उन्होंने रेसलिंग की है। इस लिहाज से उनका कांग्रेस में आना एक बड़ा एज है रहेगा, एक अपर हैंड कांग्रेस रखने जा रही है। हालांकि मसला ये आ रहा है कि उनको चुनाव कहां से लड़ाया जाएगा और इसको लेकर के जो चर्चा चल रही है, जो एआईसीसी में मैं खड़ा हूं, यहां पे सूत्रों से जो मुझे जानकारी मिली है कि हो सकता है कि उनका जो ससुराल है जुलाना, वहां से उन्हें टिकट दिया जाए, वहां से उन, वो चुनाव की चुनाव ताल ठोके।
हम्म
बजरंग पुनिया को लेकर के संशय बरकरार है कि क्या वो चुनाव लड़ेंगे या फिर उन्हें एक स्टार प्रचारक की भूमिका में ही रखा जाएगा और पार्टी के संगठनात्मक रूप से उनको एक बड़ी भूमिका दी जाएगी। तो ये दोनों का जो अभी जो फ्यूचर है अब पॉलिटिकल, वो अभी तीन बजे के बाद जो है जस्ट अभी पूरा होने जा रहा है कि क्या ये रोल अदा करेंगे।
हम्म
लेकिन जो आप कह रहे हैं कि हरियाणा चुनाव में इनके जो रोल हैं वो काफी
बिल्कुल, वो रोल काफी महत्वपूर्ण हो सकता है।
कई सारे डिफाइनिंग मोमेंट होने वाले, क्योंकि।
अमृत लौट रहे हैं आपके पास।